नमस्कार छात्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360Degrees में। बहुत सारे बच्चे बहुत परेशान हैं, कमेंट कर रहे हैं, मुझे व्हाट्सएप पे भी कमेंट कर रहे हैं, यूट्यूब पे भी कमेंट कर रहे हैं कि उनका जो परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर है वो इन प्रोग्रेस दिखा रहा है। कोई कह रहा है कि 30 दिन हो गए हैं, कोई कह रहा है कि 40 दिन हो गए हैं, कोई कह रहा है 10 दिन हो गए हैं। और उनको ये भी डर सता रहा है क्योंकि अगर उनका परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं आया तो उनकी एक साल बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि यही जो परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर है यही आपका रोल नंबर बनने वाला है और वही आपका जो है एग्ज़ाम, जब आपका एग्ज़ाम होगा तो उसी में वही रोल नंबर आपका बन जाएगा। तो अगर आपका रोल नंबर नहीं आएगा तो ये डेफिनेटली आपको परीक्षा देने को नहीं मिलेगा। बट आप लोग जो इन प्रोसेस वाले बच्चे हैं, ऐसे बच्चों को मैं यही बताना चाहूँगा कि आपके में क्या दिक्कत है और आप लोगों को क्या करना है। आप लोगों को सबसे पहली बात तो ये है, आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे बच्चे जिनका permanent registration number in process आ रहा है उनको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। 100% आपका PRN number जो है वो आएगा। आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, चिंता मत करिए। सभी कुछ बताऊंगा इस वीडियो में और आपको करना भी कुछ नहीं है। अब आपका इसमें रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ख़त्म हो गई हैं। आपने रजिस्ट्रेशन कराया, आपने ई के वाई सी भी करा दिया, अगर आपका इन प्रोसेस आ रहा है तो इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है। बस आपको चिंता मुक्त होकर इंतज़ार करना है और अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है, क्योंकि जुलाई में पढ़ा, जो आपकी परीक्षा है वो होने वाली है। तो हालांकि परीक्षा के लिए मैं भी आप लोगों की तैयारी के लिए जुट गया हूँ। अभी बहुत सारी पीडीएफ मैं बना रहा हूँ और बहुत जल्द ही जो है मैं परीक्षा से दो ढाई तीन महीने पहले आपकी तैयारी कराना स्टार्ट कर दूंगा, तो आपको वहाँ भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और जिनका permanent registration number in process है उनके लिए इस वीडियो में आज सोल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले सभी से निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लें। होता क्या है देखिए, जब आपका डेटा स्टेट द्वारा जो है वो डीजीटी को भेजा जाता है तो क्या होता है, आपका वही डेटा भेजा जाता है जो आप आईटीआई ऑनलाइन फॉर्म में फिल करते हैं। जैसे आप आईटीआई ऑनलाइन फॉर्म में अपना नाम, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ फिल करते हैं, वही डेटा उठ के जो है स्टेट जो है वो डीजीटी को फॉरवर्ड कर देता है। अब आपने क्या किया, डीजीटी के पास वही डेटा आया जो आपका आईटीआई ऑनलाइन फॉर्म में भरा था। आपने ई के वाई सी कराई और आधार में जो डेटा है उस आधार के डेटा को अब जो है जो आईटीआई ऑनलाइन फॉर्म का डेटा है उससे मैच कराया गया है। ठीक है, तो दोनों में कुछ भी अंतर है, अगर यहाँ पर देख सकते हैं आपका नाम में अंतर है, पिताजी के नाम में अंतर है, डेट ऑफ बर्थ में अंतर है, जेंडर में अंतर है, अगर कैपिटल और स्मॉल लेटर का भी अंतर है तो आपका डेटा जो है वो फिर से वेरीफाई करने के लिए स्टेट के लिए भेज दिया है। और यहाँ पर देख सकते हैं आपकी प्रोफाइल में इस टाइप का एक यहाँ पर अपडेट आ गया होगा कि your updated information has been sent to your state approval, once state will approved it will reflect here. तो ये जो प्रॉब्लम है वो आपकी ये है कि आपका आधार का डेटा और आईटीआई ऑनलाइन जो फॉर्म है उसका डेटा मिसमैच कर रहा है और ये कॉल जो है वो स्टेट को चली गई है। अब आपका इसमें कोई रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं है, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और स्टेट इसको बहुत जल्दी अप्रूव्ड कर देगा। इसमें आपको एक परसेंट भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे सभी बच्चों का परमानेंट रजिस्ट्रेशन आएगा जिसकी ये प्रॉब्लम आ रही है। और स्टेट जो है वो आपसे अगर आप में माइनर डिफरेंस है तो तो अप्रूव कर देगा, सीधे लिख के आए, या तो आधार का डेटा रखेगा या स्टेट का डेटा रखेगा, दोनों में से एक पे अप्रूव करते ही आपका PRN number जनरेट हो जाएगा। अगर आपके मेजर मिस्टेक है तो आपकी टेंथ की मार्कशीट या आ, कुछ अन्य सर्टिफिकेट भी अपलोड करा सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपके में कितनी ज़्यादा मिस्टेक है। और इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, ये काम स्टेट का है और इस काम को स्टेट बहुत जल्दी जो है पूरा करेगा। तो आप लोग ऐसे बच्चे जिनका इन प्रोसेस दिखा रहा है PRN number, बहुत दिन हो गए हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, धीरे धीरे अपनी परीक्षा की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको परीक्षा देने को मिलेगी, आपकी आईटीआई की एक भी साल ख़राब नहीं होने वाली है। आई थिंक ऐसे लोग जो इस समस्या से जूझ रहे हैं या फिर उनके दोस्त इस समस्या से जूझ रहे हैं, वहाँ तक ये वीडियो अवश्य पहुँचाइए। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर इन्फॉर्मेटिव चीज़ मिलती हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल भी पे ऑल पे प्रेस कर लीजिए, क्योंकि सारी अपडेट मैं आपको देता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।